हेलो, राधे राधे दोस्तों, और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pooja mom and beauty blog में। तो आज हम आप लोगों के संग शेयर करने वाले हैं ladoo gopal जी के संग मॉर्निंग का winter rutine, क्योंकि मैं उनकी ठंड में कैसे सुबह के टाइम सेवा करती हूँ। तो चलिए करते हैं वीडियो शुरू। तो देखिए हमारे माधव जो हैं उठ के उठ गए हैं। तो मैं इनको थोड़ा लेट में ही उठाती हूँ, जल्दी नहीं उठाती हूँ। सारे भगवान जी की पूजा मैं पहले कर देती हूँ, फिर बाद में मैं इनको है ना, मैं इनको थोड़ी देर रुक बाद में न उठाती हूँ, क्योंकि बच्चे हैं मतलब, तो थोड़ी देर जल्दी नहीं उठाती हूँ। तो हमारे माधव उठ गए हैं और मैं ज़्यादातर सर्दी में इनकी घी से ही स्नान कराती हूँ, इसलिए क्योंकि उसे आप स्नान समझ लीजिए या मालिश समझ लीजिए, क्योंकि मैं अपने माधव की पहले मालिश कर देती हूँ घी से थोड़ी सा। तो इससे यह होता है उनके शरीर में गर्मी आ जाती है और वो उनके चेहरे पे और स्किन में चमक भी आ जाती है। तो देखिए हमारे माधव बैठ गए हैं, मौसम जल्द ठंडा होने लगा है थोड़ा सा, इसलिए तो हमारे माधव का कड़ा निकल गया था। और आपने तो ये कड़े हैं ना, मैं दिवाली पे लाई थी। मेरे माधव के पास ऐसे दो जोड़ी कड़े हैं और मैं ये वाले कड़े दीपावली पे लाई थी। मैंने आपको दिखाया, मैंने आपको बताए थे ना कि मैंने सूट नहीं कर पाए हैं, तो मैंने उनको पहना दिए थे दीपावली पे, इसलिए। तो देखिए ये चांदी के कड़े हैं और अब हम अपने माधव के लिए घी से मालिश करेंगे थोड़ी देर, ताकि वो उनके शरीर में गर्मी आ जाए और उनको, और मेरे माधव को मालिश कराते हुए बड़ा अच्छा लगता है, बहुत उनको आनंद आता है। तो मैं धीरे धीरे उनकी मालिश करूँगी। मैं पहले उनके सर की, चेहरे की, सब जगह की खूब अच्छे से मालिश कर देती हूँ, जैसे बच्चों की करते हैं ना, बिल्कुल वैसे तो खूब अच्छे से मालिश कर देंगे। और जब मैं मालिश करती हूँ ना, तो मैं इनकी घी से मालिश करती हूँ।
तो हमारे माधव को मालिश कराना बहुत अच्छा लगता है।
तो इससे ये है इनके चेहरे पे साइन आ जाती है, चेहरे में चमक आ जाती है।
तो हम अब हम चेहरे की थोड़ी सी उनकी मालिश।
मालिश करेंगे खूब अच्छे से। और जब मैं मालिश करती हूँ ना, तो थोड़ी देर के लिए हम उनके पास थोड़ा सा, मतलब कोई भी चीज़ अगर आपके पास ऐसे जैसे लैंप भी होते हैं गर्म वाले, अब वो रख लीजिए, तो थोड़ी सी उनको गर्माहट मिलती रहती है। मैंने यहाँ पे सूट नहीं किया है तो मैं तो रूम हीटर रख लेती हूँ, क्योंकि जो मैं रूम हीटर अपने लिए इस्तेमाल करती हूँ ना वही, लेकिन बस लो फ्लेम पे चला लेती हूँ। इससे क्या है, मैं जब मालिश करते हैं ना तो उनको सर्दी नहीं लगती है। ऐसे तो जैसे कि जब मैं अपने बच्चों की भी मालिश करती हूँ, करती थी, मतलब अब तो मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं और बेटी है थोड़ी छोटी है, लेकिन इतनी छोटी नहीं है, लेकिन जब बच्चों को मालिश करती थी ना तो मैं रूम हीटर चला लेती थी, बिल्कुल लो फ्लेम पे, तो हल्की हल्की गर्माहट रहती है। इससे क्या है, बच्चों को आनंद भी मिलता है और उनको ठंड भी नहीं लगती है। तो ऐसे मैं अपने माधव की जब मालिश करती हूँ ना तो मैं रूम हीटर चला लेती हूँ, थोड़ा सा दूरी पे रख लेती हूँ ताकि उनको बिल्कुल सर्दी ना लगे और वो आराम से मालिश खूब अच्छे से करा लें। तो मैंने देखिए उनके हाथों की, पैरों की खूब अच्छे से मालिश कर दी है। अब हम इनको नहलाएंगे और मैं जब मैं इनको नहलाती हूँ ना तो आप पानी जो है सर्दी में थोड़ा गुनगुना लीजिए। मैंने एक वीडियो है जो पहले बनाई है, उसमें भी मैंने आपको बताया था और मैं आपको इसमें भी बता रही हूँ। तो मैं पानी ले रही हूँ, मैं पानी गीज़र से ही ले लेती हूँ। अब मतलब गैस अगर आपके पास सुविधा नहीं है तो आप गैस पे भी थोड़ा सा पानी गर्म कर सकती हैं। बस आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि पानी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, तो मैं चेक कर लेती हूँ। तो <coughs> और मैं थोड़ा सा पानी गीज़र से निकालने के बाद चेक करने, अगर पानी ज़्यादा गर्म होता है तो मैं उसमें थोड़ा सा और पानी ऐड कर लेती हूँ सादा, ताकि वो अच्छे से मतलब हो जाए, पानी मतलब नॉर्मल हो जाए। और पानी जब नॉर्मल हो जाता है तब मैं उनको नहलाती हूँ। तो अभी मैं पानी ला रही हूँ। तो हमारे माधव थोड़ी हल्की तो मालिश करने के बाद तुरंत नहीं नहलाते हैं ना, थोड़ा सा रुक जाते हैं। तो हमारे माधव जो हैं ठंड बिल्कुल हल्की हल्की गर्माहट ले रहे हैं रूम हीटर की। और अब मैं देखिए इनके लिए जल ले आई हूँ, इनको मालिश किए हुए थोड़ा टाइम हो गया है, तो अब मैं इनको नहला दूँगी। ये पानी है थोड़ा सा गुनगुना है और इसमें मैं थोड़ा सा गंगा जल मिला लेती हूँ जब नहलाने के टाइम पे। तो देखिए हमारे माधव नहा रहे हैं और हमारे माधव को नहाना बहुत अच्छा लगता है। आप खुद ही महसूस कर रहे होंगे ना कि जब मैं इन्हें नहलाती हूँ तो ये इनके चेहरे पे मुस्कुराहट रहती है थोड़ी सी, मुझको ऐसा फील होता है। और बाकी तो इस पर है वो उनकी इच्छा है। <coughs> अब हम तो, तो हमारे माधव तो नहा लिए हैं। अब हम इनको पहनाएंगे ऊनी ड्रेस जो मैं दीपावली पे ख़रीद के लाई थी, मैंने आपको दिखाया भी था। तो देखिए अब हम माधव को अपने पोंछ लेंगे खूब अच्छे से, ताकि बिल्कुल भी उनके गीलापन ना रहे, क्योंकि जो हम पीतल के विग्रह होते हैं ना, उन पे पानी के दाग पड़ जाते हैं। अगर आप उन्हें सही से नहीं साफ़ करेंगे, पोंछेंगे नहीं, तो उन पे दाग हो जाते हैं। इसलिए आप खूब अच्छे से उनको साफ़ कर लीजिए। पोंछिए, देखिए कैसे चमक मार रहे हैं हमारे माधव घी से मालिश कराने के बाद।
तो देखो कितने क्यूट लग रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। मैं खूब अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ, खूब अच्छे से पोंछ लेती हूँ इनको। उसके बाद हम इनको पहनाएंगे खूब अच्छी सी ड्रेस वूलन की। तो हमारे माधव जो हैं, पोंछ लिया है मैंने इनको खूब बढ़िया से, क्योंकि मैं जो हूँ खूब अच्छे से साफ़ करती हूँ इसलिए, क्योंकि आप में मैंने आपको बताया ना दाग पड़ जाते हैं इसलिए। वो पानी भी नहीं रहना चाहिए तो इसलिए। और भी अब मैंने देखिए उनको मैंने ले आई हूँ वूलन की ड्रेस इनकी। तो मेरे माधव को तो ठंड लगने लगी है, तो मैं मेरे माधव पहनेंगे ऊनी ड्रेस। तो देखिए मैंने इनके लिए ये रेड कलर की ड्रेस और वाइट रेड वाइट कलर की है, मैंने पसंद की थी। अब वो पहन रहे हैं और इसमें एक टोपा भी है। तो माधव ने फ्रॉक पहन ली है अपनी खूब अच्छी सी। अब मैं इनकी डोरी बांध दूँगी। और हमारे माधव जो है ना बड़े शैतान हैं। और मैंने कामधेनु जी की भी मतलब कपड़े वपड़े पहना दिए थे, पर मैंने सूट नहीं किया है, क्योंकि मतलब उनका श्रृंगार करते समय मैंने सूट नहीं किया, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए माधव का माधव का श्रृंगार वगैरह करती हूँ वही दिखाने में वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है इसलिए। तो हमारे माधव देखिए अब ये टोपा भी लगा लेंगे। ये जो टोपा है ना मैं सुबह के टाइम पे लगा देती हूँ, लेकिन जब दोपहर का दोपहर के टाइम पे मैं ये टोपा को हटा देती हूँ, क्योंकि अभी सर्दी तो हो रही है लेकिन बहुत ज़्यादा इतनी तेज़ सर्दी नहीं है कि हर चौबीस घंटे सोपा टोपा लगा रहे, क्योंकि हमारे बच्चे भी नहीं लगाते हैं इसलिए। तो अभी सुबह का टाइम है तो मैं ये टोपा लगा देती हूँ इनको। तो अब मैं देखिए मैंने इनको माला वाला पहनाना भूल गई थी, तो मुझको मैंने बाल वाल फिर से निकाल दिए हैं। मैं इनको माला वाला पहना दूँगी। ये ये जो माला है ना, ये हमारे माधव जो है डेली में पहनते हैं। और जब कोई फंक्शन वगैरह होता है या कोई तीर्थ त्यौहार होता है तो मैं वो उनका दूसरा दूसरी ज्वेलरी रखी है भारी भारी सी, वो पहनाती हूँ, क्योंकि हमेशा भारी भारी ज्वेलरी पहनना हम लोग हम ही नहीं पहनते हैं, तो मैं माधव को भी नहीं पहनाती हूँ। और ये मैं एक हाई लाई थी, मैंने आपको दिखाई भी थी, दीपावली पे लाई थी। तो अब मैं उनको ये पहना दूँगी। तो देखिए हमारे माधव ने पहन लिए सोने की हाई, ताकि उनको किसी की नज़र ना मिलने लगे। और ये मो सच्चे मोती की माला है, उसमें पुबी हुई है। ऊपर ये है ना, मतलब माला थोड़ी लंबी थी, मैंने सुनार से कहा भी था तो बोले नहीं छोटी, इतनी छोटी माला नहीं आती है, या तो आप अलग से लेके पुबाइए। फिर मैंने सोचा चलो डबल करके पहना दूँगी और माधव को भी अच्छा लगेगा। तो ये देखिए मेरे माधव ने पहन लिए सोने की है और टोपा भी लगा लिया है। सुंदर लग रहे हैं हमारे माधव, बहुत बहुत ही क्यूट, मेरे को तो बहुत ही क्यूट लग रहे हैं। अब मैं इनकी बांसुरी है ना, इनको पकड़ा दूँगी। ये बांसुरी चांदी की है और पर मैं इनके लिए दीपावली पे एक बांसुरी ले आई थी आर्टिफिशियल, वो भी बहुत अच्छी मुझे लगी थी इसलिए मैं ले आई थी। हम्म।
तो हमारे माधव देखिए बैठ गए हैं और मैं अपने माधव को, हमारे माधव को सर्दी लग रही थी, अभी हमारा रूम हीटर चल रहा है थोड़ा धीरे धीरे ताकि हमारे माधव को सर्दी ना लगे, इसलिए हमारे माधव अपने सिंहासन पे बैठेंगे। हमारे माधव को सिंहासन पे बैठ जाएंगे हमारे माधव। तो देखिए हमने अपने माधव के लिए सिंहासन पे गद्दा बिछा दिया है और उस पे हमारे माधव बैठ जाएंगे। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना। हम्म, उनका टोपा है ना बार बार निकालना है, ऐसा लग रहा मन ही नहीं है लगाने का, बच्चों का मन नहीं होता ना <laughs> बिल्कुल वैसे। तो फ़िलहाल मैंने लगा दिया है क्योंकि सर्दी सुबह के टाइम पे थोड़ी ज़्यादा हो रही थी इसलिए। तो अब हमारे माधव का हम लगाएंगे भोग। देखिए तो मैं उनके लिए भोग में बन मैं सुबह के टाइम पे उनको दूध और ड्राई फ्रूट देती हूँ, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब सर्दी हो जाती है ना तो मैं उनके दूध, जैसे मैं बच्चों के लिए बनाती हूँ, मेवा वाला दूध बनाती हूँ, जैसे कि ड्राई फ्रूट होते हैं ना, मैं उसको रात में भिगो देती हूँ दूध में और फिर मैं पीस लेती हूँ दूध के संग भी सारे ड्राई फ्रूट। और पीसने के बाद मैं उसको मतलब पीसने के बाद उसको गर्म कर लेती हूँ और फिर वो वही मैं दूध बच्चों को दे देती हूँ, वही अपने माधव के लिए वो दूध रख देती हूँ। इससे क्या होता है, वो सर्दी नहीं लगती है बच्चों को। तो अब मैं वही दूध की तैयारी कर रही हूँ। अभी तो हमारे माधव बैठे हुए हैं, नहा धो के रेडी हो गए हैं और हमारे माधव बैठे हुए हैं। और हमने अपने माधव के लिए ले लिए हैं ड्राई फ्रूट, क्योंकि सुबह के टाइम पे मैं ड्राई फ्रूट का ही ज़्यादातर भोग लगाती हूँ और दूध का भोग लगाती हूँ। तो दूध भी हम ले आए हैं और दूध थोड़ा गर्म ज़्यादा था तो मैंने थोड़ी देर के लिए रख दिया था ताकि नॉर्मल हो जाए। <coughs> और हमारे माधव को ड्राई फ्रूट खा लेंगे तो थोड़ी सी गर्माहट भी प्राप्त होगी। तो तो हमारे तो हमारे माधव बैठ गए हैं और मैं उनका लगा दूँगी भोग। तो मैंने उनके दूध में और भोग में तुलसी पत्र डाल दिया है, क्योंकि एक हमारी हैं उन्होंने कमेंट किया था कि आपने नहा नहाते समय तुलसी पत्र नहीं डाला था, तो शायद मैं भूल गई हूँ, पर मैंने उस वीडियो को चेक नहीं किया है, लेकिन शायद मैं भूल गई होंगी। तो पर जो भी है, पर मैं भोग में डाल देती हूँ। और देखिए मैंने अपने माधव को सजा दिया है फूलों से। हमारे माधव के पास सुगंध भी रहे, हमारे माधव सुंदर लगे अच्छे से, उनको किसी की नज़र ना लगे। तो अब हम अपने अब हम माधव का अपने फूलों से भी श्रृंगार कर देंगे। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना हमारे माधव। अब फिर मैं इनका तो दूध जो है थोड़ी देर टाइम हो गया है, दूध ठंडा हो गया है। तो अब हम अपने माधव को लगाएंगे भोग अपने हाथ से। तो और सर्दी के टाइम पे जैसे कि मैं उनको है ना इसी का भोग लगाती हूँ ज़्यादातर। तो माधव खाओ, बादाम खा लो माधव। और फिर मैं दूध का भी भोग लगा दूँगी। और दूध का मेरे माधव ने ड्राई फ्रूट का और दूध का भोग लगा दिया है, भोग लगा लिया है, मैंने उनको अर्पण कर दिया था इसलिए। और देखिए हमारे माधव अब अपने स्थान पे बैठ गए हैं। और हमारी कामधेनु भी आपने देखी है ना, उन्होंने भी ऊनी वस्त्र पहन लिए हैं। तो कैसी लगी आपको? अब हम उनको थोड़ा सा सहला भी देंगे कि आप अपनी कामधेनु जी के संग खेल लीजिए। तो कैसी लगी आपको हमारी winter rutine हमारे माधव के संग? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिए। तब तक के लिए राधे राधे।